पाकिस्तान को चेतावनी देते हुए प्रधान मंतरी नरिंदर मोदी ने कहा था कि खून और पानी एक साथ नहीं बह सकते इसके बाद 2019 में पुल्वामा हमले के बाद नितिन गड़करी ने भी पाकिस्तान को चेतावनी देते हुए कहा था कि भारत पाकिस्तान में बह रहे अपने हिस्से के पानी को रोक सकता है अब लगता है कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ एक एतिहासिक कदम उठा सकता है सवाल उठ रहे हैं कि क्या भारत पाकिस्तान की तरफ जाने वाला पानी रोक सकता है भारत पाकिस्तान के साथ 1960 से चली आ रही सिंधु जलसंधी यानि इंडस वाटर ट्रीटी पर बड़ा कदम उठा सकता है भारत ने कहा है कि पाकिस्तान इंडस वाटर ट्रीटी पर एक तरफा कदम उठा रहा है जो बिलकुल भी ठीक नहीं है इसी के चलते भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ पहली बार नोटिस जरी करते हुए 90 दिनों में उससे जवाब मांगा है अगर पाकिस्तान ने जवाब नहीं दिया तो भारत बड़ा कदम उठाएगा कई एक्सपर्ट्स का मानना है कि भारत के पास अपनी एक पुरानी भूल को सुधारने का सुनहरा मौका है ये भूल तब हुई थी जब पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नहरू ने पाकिस्तान के तकालीन राष्ट्रपती अयूब खान के साथ इंडस वाटर ट्रीटी साइन की थी इस वीडियो में आपको बेहद ही आसान भाशा में बताएंगे कि भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ क्यों नोटिस जारी किया है और इंडस वाटर ट्रीटी क्या है आपको बता दे कि विभाजन के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच कई विवाद खड़े हुए उन में से एक पानी को लेकर भी था ये विवाद इसलिए था क्योंकि पाकिस्तान में जाने वाली नदिया भारत से होकर गुजरती हैं पाकिस्तान को डर था कि अगर भारत ने कहीं इन नदियों को मोड दिया या पानी को रोक दिया तो पूरे पाकिस्तान में सूखा पड़ जाएगा इसी मुद्दे को सुलजाने के लिए भारत और पाकिस्तान के बीच इंडस वॉटर ट्रीटी साइन हुई थी इस ट्रीटी के तहट छे नदियों के पानी का बटवारा हुआ था पूर्वी नदियां जिन में राभी, ब्यास और सतलुज शामिल हैं इनके पानी पर भारत को पूरा हक दिया गया तो वहीं तीन पश्चिमी नदियों जिन में जेलम, चिनाब और सिंधू नदी शामिल हैं इनके पानी को बिना किसी रुकावट के पाकिस्तान को देना तै हुआ था इंड़स वाटर ट्रीटी में ये भी तै हुआ था कि भारत पश्चिमी नदियों के पानी का भी इस्तमाल कर सकता है पाकिस्तान के हिस्से वाली इन तीन पश्चिमी नदियों में करीब 20 प्रतिशत हिस्सा भारत के लिए भी है इसी नियम के तहट भारत ने जेलम और चिनाब नदी पर दो प्रोजेक्ट्स बनाने शुरू किये भारत ने तैय नियमों के अनुसार जेलम नदी पर किशन गंगा हाइडरो पावर प्रोजेक्ट और चेनाब नदी पर रातले हाइडरो प्रोजेक्ट पर काम शुरू किया था आप सोच रहे होंगे कि जो नदियां पाकिस्तान को दी गई थी उन पर भारत क्यों प्रोजेक्ट बना रहा है तो आपको बतादे कि ये सब कुछ रूल्स के मुताविक हो रहा है भारत ट्रीटी के तहट पश्चिमी नदियों पर प्रोजेक्ट्स बना सकता है लेकिन ये projects run of the river projects होने चाहिए यानि वो projects जिनके तहट पानी को रोका नहीं जा सकता इसलिए भारत ने चेनाब और जहलम नदी पर जो projects बनाए वो run of the river ही है यानि भारत के इन projects के बनने के बावजूद पाकिस्तान पर कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन पाकिस्तान ने फिर भी भारत के इन प्रोजेक्ट्स पर बवाल खड़ा कर दिया बे बुनियाद बाते शुरू कर दी पाकिस्तान ने 2016 में इन प्रोजेक्ट्स पर इंटरनेशनल कोट की दखल अंदाजी की मांग कर दी और अब पाकिस्तान ने कहा है कि इंटरनेशनल कोट इस पर सुनवाई कर सकती है इसी बात से भारत भड़क गया है भारत ने कहा है कि पाकिस्तान ने इंडस वाटर ट्रीटी का उलंगन किया है आप देखिए कि पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ कई जंगे छेडी, कई आतंकी हमले किये लेकिन भारत ने कभी भी पाकिस्तान की तरफ जाने वाले पानी को नहीं रोका भारत ने हमेशा उदारता दिखाई लेकिन पाकिस्तान फिर भी इंटरनेशनल कोर्ट की बात करता रहा भारत ने हमेशा पाकिस्तान से कहा कि अगर इंडस वाटर ट्रीटी के तहद उसे कोई दिक्कते या परिशानिया है तो वो बात करे लेकिन पाकिस्तान ने कहा कि वो भारत से बात नहीं करेगा बलकि इंटरनेशनल कोट की बात मानेगा पाकिस्तान की इनी हरकतों को देख 62 साल के इतिहास में ये पहली बार है जब भारत इंडस वाटर ट्रीटी में खुद ही संशोधन की मांग कर रहा है भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ 25 जनवरी को नोटिस जारी कर दिया है भारत ने कहा है कि हमें खुद पाकिस्तान ने ये एक्शन लेने के लिए मजबूर किया है